नमस्कार दोस्तों, प्रदीप टेक्निकल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन निकल के आई है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपने आईटीआई कंप्लीट कर ली और अभी तक अप्रेंटिस नहीं की है तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकल के आई है रेलवे से, जिनके बारे में हम बात करने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों यदि आपने अभी तक प्रदीप टेक्निकल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल सके। और दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, प्लीज़ कम से कम एक बार कंप्लीट वॉच करें दोस्तों वीडियो को। दोस्तों आप एक लाइक, एक व्यू और एक सब्सक्राइब और एक शेयर के साथ मुझे बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस छोटी सी हेल्प से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर सकते हैं। और अब बात करते हैं वीडियो के बारे में। सबसे पहले आप दोस्तों जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, आपको गूगल के अंदर इस साइट को सर्च करना है तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा दोस्तों। इसके बाद हमें जाना है जनरल इन्फॉर्मेशन के ऊपर। जैसे ही आप जनरल इन्फॉर्मेशन को क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आती है दोस्तों। जैसे ही आप सेकंड लास्ट पे जाते हैं, इस पे सेकंड लास्ट पे जाते हैं तो आपके सामने दोस्तों जैसे ये खुलता है तो एक इंटरफेस खुल के आता है जो आप स्क्रीन पे देख रहे होगे दोस्तों। तो आपने यहाँ पे click to link RRC यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक इंटरफेस खुल के आया है। इसमें जैसे ही सबसे ऊपर देखेंगे दोस्तों तो आपके सामने सबसे ऊपर एक आप देख रहे होगे, इसके ऊपर क्लिक करना, notification for engagement of act apprentice over NF railway for 2019-2020। तो दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी नोटिफिकेशन डाउनलोड कर रखी है दोस्तों मैंने, तो हम बात करते हैं नोटिफिकेशन के बाद। दोस्तों हम नोटिफिकेशन के ऊपर आ चुके हैं। बात करें date of public publication of notification on website, तो दोस्तों तेरह तारीख को, तेरह अगस्त को ये पब्लिश हुई है। इसकी ओपनिंग डेट जो है दोस्तों सोलह अगस्त है, यानी कि आप सोलह अगस्त के बाद ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और क्लोजिंग डेट की बात करें दोस्तों तो फिफ्टीन नवंबर, सॉरी फिफ्टीन सितंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें दोस्तों तो चार हज़ार चार सौ निन्यानवे वैकेंसी रखी गई है। इसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप अप्लाई भी कर सकते हैं और नोटिफिकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं। इससे आगे बात करें दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन, तो आपका जो सिलेक्शन होएगा दोस्तों वो मेरिट लिस्ट के ऊपर होएगा। जो मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करी जाएगी उसके ऊपर आपका सिलेक्शन होना है। वो मेरिट लिस्ट होगी दोस्तों आईटीआई की जो ट्रेड है आपकी, जिससे आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं, उसके मार्क्स और प्लस में आपके टेंथ के मार्क्स 50% से ऊपर होने चाहिए दोस्तों। उसके बेस पे आपकी जो मेरिट लिस्ट तैयार करी जाएगी, उसके बाद आपका सिलेक्शन कर लिया जाएगा। इससे आगे दोस्तों हम बात करते हैं कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में जो नीचे दी गई है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ यूनिट दिखाई गई हैं जिनके अंदर नंबर ऑफ वैकेंसी दिखाई गई है। आप देख रहे होगे, आप यहाँ से नोटिफिकेशन से इनको अच्छे से रीड कर सकते हैं। इससे आगे दोस्तों हम बात करते हैं वैकेंसी के बारे में। अलग-अलग आपको दिखाई गई हैं दोस्तों, जैसे मशीनिस्ट की 22 हैं, वेल्डर की 40, फिटर की, डीजल मैकेनिक की, इलेक्ट्रीशियन की, रेफ्रिजरेटर एंड एसी मैकेनिक की, इलेक्ट्रॉनिक्स की और मैकेनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की, मशीनिस्ट, वेल्डर। ये अलग-अलग दोस्तों यूनिट के अंदर अलग-अलग वैकेंसी आपको दर्शाई गई है, जो आप नोटिफिकेशन से रीड कर सकते हैं। इससे आगे दोस्तों हम बात करते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा वैकेंसी है और आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने अभी तक नहीं की है अप्रेंटिस तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एलिजिबल कंडीशन देखें दोस्तों, एलिजिबिलिटी कंडीशन, तो आपकी जो एज की बात करें दोस्तों 15 से लेकर के 24 इयर्स के बीच में होनी चाहिए। और यहाँ पे एज़ पर गवर्नमेंट रूल यहाँ पे कुछ छूट दी गई है एस सी एस टी को और ओ बी सी को, आप यहाँ पे रिलैक्सेशन देख सकते हैं। इससे आगे दोस्तों हम बात करें, ये कुछ आपको दिखाया गया है। पेमेंट फीस की बात करें दोस्तों तो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस जो होगी वन हंड्रेड रुपये होगी, वन हंड्रेड रुपीज़। ये ओ बी सी और जनरल कैटेगरी की जो बंदे हैं उनकी लगने वाली है। इससे आगे हम बात करें दोस्तों, ये आप देख रहे होगे दोस्तों, यहाँ पे कुछ फिटनेस स्टैंडर्ड दिखाया गया है।
Standard of fitness for the person with disability. तो दोस्तों आप यहाँ से इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। हाउ टू अप्लाई की बात करें दोस्तों, यहाँ पे कुछ आपको बताया गया है कि किस प्रकार आपको फिल करना है, कैसे फिल कर सकते हैं आप इसको। Scan photograph, copy photograph, scan signature, document to be uploaded, last date for receipt, receipt of application, training period. दोस्तों जो आपको स्टाइपेंड मिलने वाला है वो रेलवे के टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से आपको स्टाइपेंड मिलने वाला है, जो अप्रेंटिस एक्ट के अंतर्गत आता है। जो एग्रीमेंट ऑफ ट्रेनिंग, ये आपकी ट्रेनिंग जो है वन ईयर के रहने वाली है दोस्तों, अप्रेंटिस ट्रेनिंग जो है। ये मेडिकल फिटनेस के बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। इन्फॉर्मेशन सॉरी इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस भी आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। इसके बाद कुछ फॉर्मेट दिए गए हैं जो, जो आप यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों। अगर आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी तो वीडियो को like, share and subscribe, channel को सब्सक्राइब करें दोस्तों, ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल सके। इसके लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, ताकि जो भी स्टूडेंट अप्रेंटिस नहीं की है जिन्होंने अभी तक, तो अप्रेंटिस कर चुके हैं। सो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।